Hey guys welcome back to Indian Petrolhead. तो आज हमारे पास है nexon XT वेरिएंट है ये, और ये पुलकित ठाकुर भाई की गाड़ी है। और आज इसके ऊपर हम फुल ओनरशिप रिव्यू बनाने वाले हैं। कुछ इस तरीके की आपको गाड़ी की चाबी मिलती है, जिसमें आता है लॉक, फॉलो मी हेडलैम्प आते हैं और अनलॉक का बटन कुछ इस तरीके आता है। और ये है फ्लिप की, कुछ इस तरीके की आपको जो है गाड़ी देखने को मिलती है। और ये वाला जो वेरिएंट है ये फेसलिफ्ट के पहले वाला वेरिएंट है, जो कि बहुत ही अच्छा मेरे को पर्सनली मेरे को बहुत ही अच्छा लगता था ये वाला वेरिएंट, क्योंकि ये थोड़ा बोल्डिश एसयूवी टाइप लुक देता था। और जो अभी नया आया है उसके अंदर थोड़ा मेरे को आगे की साइड से थोड़ा बॉक्सी फील लगता है, भले उसके अंदर फीचर थोड़े ज़्यादा कर दिए हैं, लेकिन ये गाड़ी बहुत ही अच्छी मेरे को कुछ बोल्डिश टाइप दिखती है। तो अभी मैं आप लोगों को इंजन बताता हूँ। तो ये एसयूवी का इंजन है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये पेट्रोल इंजन है। और यहाँ पे आप लोगों को कैटालिटिक कन्वर्टर का वॉल्व देखने को यहाँ पे मिलता है। और यहाँ पे A B S E B D का ये जो है पूरा सेंसर और मैप्स यहाँ पे कुछ लगा हुआ है। कुछ इस तरीके का आप लोग जो है देख सकते हैं। टायर साइज़ की बात करूँ तो ये गाड़ी के अंदर जो है वन नाइन्टी फाइव सिक्सटी और आर सिक्सटीन इंच के इसके अंदर आपको व्हील्स देखने को मिलते हैं। वन नाइन्टी फाइव एम का जो इसकी विद है, और विद काफ़ी अच्छी है। अल्ट्रोज़ में भी आपको इसी तरह के टायर आपको देखने मिलते हैं वन नाइन्टी फाइव एम एम के। और कुछ इस तरीके की ये जो गाड़ी है, आपको साइड प्रोफाइल की अगर मैं बात करूँ तो कुछ इस तरीके की आपको ये जो गाड़ी है वो इस तरीके से दिखती है। अब ये है XT वेरिएंट, और आपको पता कैसे चलेगा, पहले टाइम पे अभी आ, सारी गाड़ियों ने निकाल दिया अपने कौन सा वेरिएंट बेच रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे बैजिंग दी गई हुई है XT वेरिएंट की। कुछ इस तरीके की इसकी जो है पीछे की रियर लाइट है, इस तरीके की पूरा जो है shark fin antenna, roof rails आपको इस गाड़ी के अंदर देखने मिल जाते हैं। और दो सेंसर जो कंपलसरी थे वो यहाँ पे दो नहीं, इसके अंदर चार सेंसर दिए गए हैं। टाटा ने चार सेंसर दिए हैं, क्योंकि अब तो सफारी के टॉप मॉडल में भी दो ही सेंसर आते हैं, लेकिन पुरानी गाड़ियों में चार सेंसर दिए गए हैं इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं। पहला, दूसरा, तीसरा और यहाँ पे है चौथा सेंसर। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे आप लोगों को गाड़ी बैक ऑफ साइड से दिखती है। और इसके व्हील कवर आप लोग देख सकते हैं, व्हील कवर भी इसके साथ आते हैं। कुछ इस तरीके के व्हील कवर है जो कि अभी भी मतलब कंटिन्यू ऑन ऑन में कंटिन्यू ही है, लेकिन इस टाइम पे ग्रे कलर के आते हैं। और ये डुअल टोन में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये गाड़ी जो है हमारे पुलकित ठाकुर भाई की है। आपने इनका एक और वीडियो देखा होगा जिक्सर वाला, तो वो भी आप लोग देखिए। आई बटन में मैं आपको यहाँ पे आ जा रहा होगा लिंक, तो वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो पुलकित भाई, आपने ये गाड़ी परचेस करी तो यही गाड़ी क्यों परचेस करी?
ये गाड़ी इसलिए परचेज़ करी क्योंकि जिस टाइम पे मैंने परचेज़ की थी तो सबसे सेफ़ गाड़ी मतलब इंडिया की सबसे सेफेस्ट गाड़ी यही थी। फाइव स्टार रेटिंग थी इस गाड़ी की और इंडिया की सबसे फ़र्स्ट कार यही थी जिसकी फाइव स्टार रेटिंग थी।
अच्छा। हाँ वो मैं बात आपको बताना भूल गया, जिसने पूरा काया पलट करी है इंडियन गाड़ियों की और टाटा की, तो ये गाड़ी है नेक्सॉन, क्योंकि फाइव स्टार रेटेड जो गाड़ी आई थी पहले फर्स्ट इंडिया में, तो ये पहली गाड़ी थी, उसके बाद ऑन कंटिन्यू हुई हैं गाड़ियाँ और काया पलट टाटा की इस गाड़ी ने और टियागो ने करी थी। और अगर मैं बात करूँ इसको आपको चलाने में कैसी लगती है?
चलाने में तो एकदम स्मूथ लगती है, ऐसा पावर लैग भी मेरे को कोई फील नहीं रहता है, क्योंकि इसमें अलग अलग टाइप के मोड्स है जिसमें आप स्विच कर सकते हो अगर जिस हिसाब से आपका करना हो आपको।
अच्छा, गाड़ी कितने में परचेस करी थी उस टाइम पे?
उस टाइम पे दस लाख का अराउंड थी तो दस लाख में परचेज़ करी थी।
हाँ, क्योंकि एकदम अच्छी गाड़ी है, आप लोग देख सकते हैं एसयूवी में। और इस गाड़ी का प्राइस तो अभी बहुत ही ज़्यादा पहुंच गए, बारह बारह एक लाख की ये गाड़ी आती है, ये वाला वेरिएंट की अगर मैं बात करूँ तो। तो अगर मैं बात करूँ प्रोज़ की, तो क्या लगता है आपको इस गाड़ी के अंदर क्या प्रोज़ है?
सबसे पहला प्रो तो ये है कि मतलब तीन मोड्स दिए हुए हैं जिसमें आप अपना गाड़ी स्विच कर सकते हैं, city mode, sports mode, eco mode, अपने पावर यूसेज के हिसाब से, मतलब जैसा आपको चलाना हो, सिटी में चला रहे हो, हाईवे पे चला रहे हो, ये सब आपको एकदम बेस्ट इकोनॉमी चाहिए, उससे सब के हिसाब से वो मोड दिया गया है, वो बहुत अच्छी चीज़ है इसमें।
अच्छा। अच्छा, दूसरे आपको, क्योंकि टाटा के अंदर आप लोग आप जानते होंगे तो ये हरमन कार्डन के स्पीकर आते हैं जो कि जे बी एल के होते हैं, तो आपको इसके स्पीकर कैसे लगते हैं?
हाँ। स्पीकर भी बहुत अच्छे हैं, बास भी बहुत अच्छा आता है, मस्त स्पीकर है एकदम, आपको कुछ ऐसा महसूस नहीं होगा कि बहुत बेकार आवाज़ आ रही है।
और दूसरा कुछ आपको ऐसा लगता है कि गाड़ी में आ, बहुत ही अच्छा फीचर दिया गया है कि जो इस वेरिएंट में इस टाइम पे नहीं है, ऐसा कोई फीचर है इस गाड़ी में?
तो अच्छा फीचर, सबसे बेस्ट फीचर तो ये कि एसी जो है वो ऑटोमेटिक एसी है इसमें।
अच्छा, ये वेरिएंट में आपको ऑटोमेटिक एसी दिया गया है।
हाँ, ऑटोमेटिक एसी दिया गया है और हैंड माउंटेड कंट्रोल है, आप मतलब चलाते वक्त कुछ भी, हाँ स्टीयरिंग पे है, मतलब आपको कॉल पिकअप करना हो या एसी टेम्परेचर बढ़ाना हो, सॉन्ग वगैरह ऑपरेट करना हो, आप खुद अपने उंगलियों से कर सकते हैं गाड़ी चलाते वक्त, वो सब फीचर अच्छे लगे।
अच्छा अच्छा, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल से। अच्छा, हाँ। बराबर। और अगर ये तो आपकी बात हो गई पॉजिटिव्स की, और नेगेटिव्स में आप क्या बोलना चाहेंगे? अगर गाड़ी के अंदर कोई नेगेटिव्स आपको लगते हैं तो आप बताइए।
नेगेटिव तो एक तो फॉग लैम्प नहीं दिया गया है, सिर्फ टॉप मॉडल में फॉग लैम्प आता है, पर इस मॉडल में भी देना चाहिए था उनको फॉग लैम्प, क्योंकि ये जो फॉग लैम्प आप देख रहे हैं वो मैंने आफ्टर मार्केट लगवाया है, तो ये फॉग लैम्प मतलब उनको देना चाहिए था।
अच्छा। अच्छा।
और दूसरा है कि वो जो एसी, मतलब जो पीछे का जो, मतलब जो पीछे पैसेंजर्स के लिए जो एसी का वेंट होता है, उसमें वो मतलब सिर्फ एयर ब्लो करता है, वो एसी की ठंडी हवा ब्लो नहीं करता है।
अच्छा, हाँ, ओके,
तो वो एक मतलब वो थोड़ा सा वेंट एक्सटेंड करके वो कर सकते थे उधर भी एसी वेंट, पर सिर्फ वो ब्लो करता है, एयर ब्लो करता है वो ब्लोअर है।
कर सकते थे, हाँ वो आपकी बात बराबर है। और और कुछ अगर आपको नेगेटिव में लगता है गाड़ी के अंदर होना चाहिए था, अगर चलिए नेगेटिव को हम साइड पे रखते हैं, तो ये गाड़ी का डिलीवरी एक्सपीरियंस कैसा था आपका?
डिलीवरी तो अच्छा खासा था मतलब ऐसा ना उन लोग कंपनी ने कुछ डिले विले नहीं किया, उनके पास स्टॉक भी था।
अच्छा।
तो डिले तो कुछ हुआ नहीं कार में, जैसे हमको चाहिए था उस टाइम पे हमको मिल गया। और हमारे मतलब जिन्होंने दिया था वो भी उनका भी मतलब उन्होंने अच्छे से सब एक्सप्लेन किया था कार के बारे में, उनसे भी हमको कोई शिकायत नहीं है टाटा से।
बराबर। तो लोगों को क्या लगता है ना कि टाटा का लोगों को पीटते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, तो ऐसा कुछ एक्सपीरियंस आपका अभी तक?
नहीं नहीं ऐसा
क्योंकि मेरे को जहाँ तक ख्याल है आपके पास पहले टाटा की दूसरी गाड़ी भी थी, टाटा इंडिका, तो पहले कुछ एक्सपीरियंस आपको ऐसा कुछ हुआ है?
हाँ टाटा इंडिका थी मेरे पास। नहीं पहले का भी कुछ एक्सपीरियंस नहीं है, पर टाटा इंडिका तो अलग ही कार है वो तो बाद में बहुत बेकार हो गई थी।
हाँ।
मतलब उसको भी दस साल चलाया था, दस साल जितनी चली थी।
नहीं वो तो ठीक है, लेकिन आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा था मतलब?
टाटा के साथ तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है टाटा।
क्योंकि लोग क्या बोलते हैं ना कि टाटा का बहुत बहुत बेकार एक्सपीरियंस है, ये है वो है। मैं एक वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा टाटा के एक्सपीरियंस पे, मैं पर्सनली जाके आप लोगों को दिखाऊंगा।
नहीं नहीं
तो और आपने डिलीवरी का तो बता दिया, तो सर्विस का कैसा है? क्योंकि मेन चीज़ क्या है, डिलीवरी तो गाड़ी बेचनी है उसको कस्टमर को, तो वो तो अच्छा ही व्यवहार रखेगा, लेकिन आ, आ, सर्विस का कैसा आपको लगा?
सर्विस भी हाँ। सर्विस भी उन्होंने बहुत अच्छे से दिया मतलब अच्छे से हमको ट्रीट किया, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा।
मतलब ऐसे ऐसा कि मतलब डिलीवरी के बाद उन लोग जैसे बोल देते कि मतलब उन लोग भाव नहीं देते ज़्यादा, वैसा कुछ नहीं किया, अच्छे से किया सर्विसिंग भी, तीनों सर्विसिंग करवा चुके हैं, बहुत अच्छे से किया है मतलब ऐसा कुछ नहीं।
हाँ। अच्छा। और आप इससे क्या एवरेज क्या निकाल पा रहे हैं गाड़ी से? वैसे तो ये गाड़ी पेट्रोल इंजन है, 1.2 है ना, 1.2 लीटर का इंजन आता है, तो इसकी एवरेज क्या है आपकी
हाँ। सोलह जितना दे देती है, पंद्रह से सोलह जितना।
सिटी के अंदर और हाईवे पे?
हाँ। हाईवे पे बीस बाईस।
तो अच्छा ही काफ़ी अच्छा एवरेज दे रही है पेट्रोल के अंदर, इतनी हैवी एसयूवी है ये, उसके बावजूद भी अच्छा खासा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एवरेज निकाल रही है। और पहले इस गाड़ी का जो म्यूज़िक सिस्टम है वो आपको मैं बजा के सुना देता हूँ, क्योंकि लोगों को लगता है कि कुछ अलग ही रहता है। और इस गाड़ी के अंदर आपको बॉडी कलर डोर हैंडल है, बॉडी कलर्ड ORVM भी है, और कहीं ऐसा फेंडर पे नहीं दिया गया है। ये जो आप लोग यहाँ पे साइड इंडिकेटर देखते हैं वो कहीं फेंडर पे नहीं दिया गया है। बाकी अंदर चलते हैं तो कुछ इस तरीके का प्रीमियम आपको इंटीरियर आपको यहाँ देखने मिलता है। आप लोग देख सकते हैं ना, तो तीन थ्री कलर में मिल रहा है। सबसे पहले ब्लैक, पियानो ब्लैक, सबसे पहले ब्लैक, पियानो ब्लैक, और ये कुछ इस तरीके का जो है ग्रेश टाइप का टोन है। और यहाँ पे भी आपको कुछ इस तरीके का दिख रहा है। यहाँ पे आप लोगों को ब्लैक, ग्रेश, और यहाँ पे है ग्लव बॉक्स जो कि लाइट ग्रे के अंदर आपको यहाँ देखने मिलता है। और ये सॉफ्ट टच ग्लव बॉक्स है, कुछ इस तरीके के आप लोग देख सकते हैं। काफ़ी बड़ा ग्लव बॉक्स है। आप लोगों को मालूम है कि टाटा की गाड़ियों में जो ग्लव बॉक्स है वो काफ़ी बड़े होते हैं, तो कुछ इस तरीके का ये, और ये बहुत ही अच्छी तरीके से इंटीग्रेट किया गया है इसके अंदर। अच्छा हाँ, ये जो है कूल्ड ग्लव बॉक्स है। यहाँ अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे आप लोग ये जो वेंट देख पा रहे हैं, तो ये कूल्ड ग्लव बॉक्स दिया गया, ये XT मॉडल, ये जो टॉप मॉडल आता है उसके एक नीचे वाला मॉडल है। बाकी यहाँ पे आपको स्क्रीन नहीं मिलती इसके अंदर, और कुछ इस तरीके का आपको इंटीरियर देखने को मिलता है। तो कुछ इस तरीके का नॉब मिलता है आप लोगों को, इको मोड, स्पोर्ट्स मोड और सिटी मोड का। तो इस तरीके से ये एडजस्ट होता है। आप लोगों ने ईवी मैक्स देखी होगी, उसमें यहाँ पे स्क्रीन है, लेकिन यहाँ पे ये जो है नीचे की साइड जो रेंज रोवर में जो गियर आते हैं वो कुछ इस टाइप के आते हैं। तो ये रेंज रोवर इंस्पायर्ड आपको ये गाड़ी के अंदर आपको यहाँ पे मिलते हैं। सिटी में आप लोगों को काफ़ी अच्छा पिकअप मिलेगा, लेकिन इतना पिकअप नहीं मिलेगा कि गाड़ी आप रेस कर सकें। फिर इको में आप लोगों को बहुत कम मिल जाता है पिकअप, लेकिन आपका जो एवरेज है, जो आपका फ्यूल इकोनॉमी है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और ऐसा ही स्पोर्ट्स में पूरा उल्टा हो जाता है, आप लोगों को पावर भी काफ़ी अच्छा मिलता है, पर फ्यूल इकोनॉमी जो है वो कम हो जाती है। कुछ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ ऑक्स का पिन दिया गया है, यूएसबी दिया गया है, और यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जर इस गाड़ी के अंदर दिया गया है। तो ओवरऑल मैंने आपको पूरी गाड़ी बता दी है। आप लोगों को कोई भी परेशानी है या कुछ पूछना है गाड़ी के बारे में तो आप लोग डिस्क तो आप लोग आवाज़ सुन सकते हैं गाड़ी के अंदर कैसी आ रही है, आप लोग सुनिए। इंटीरियर के अंदर सब बता दिए। यहाँ पे आप लोगों को जो है माउंट्स कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। और इस गाड़ी के अंदर आपको ऑटोमेटिक एसी मिलता है। ये इकॉन वाला जो मोड है ये किस काम के लिए आता है मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये जो चीज़ है एसी को भी इकोनॉमी पे चलाने के लिए, यानी आपका अगर इकोनॉमी बहुत कम दे रहा है तो इसको आप चलाएंगे ना तो आपका पेट्रोल जो है वो बहुत कम खर्च करेगी। तो और आपको मैं यहाँ पे जैसे पुलकित भाई मैं यहाँ देख पा रहा हूँ कि आपका ये जो गियर बॉक्स का है ये निकल गया, तो आपको इस क्वालिटी का कैसा कहना है?
वो नाखून नाखून की वजह से जब हम शिफ्ट करते गियर शिफ्ट करते हैं तो उसकी वजह से ये थोड़ा स्क्रैच हो गया है तो ये थोड़ी मतलब क्वालिटी अच्छी होती तो।
अच्छा, क्वालिटी अच्छी नहीं है ना, मतलब ऐसा।
हाँ इस चीज़ की।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं गियर बॉक्स की जो गियर बॉक्स नॉब की क्वालिटी आप लोग देख सकते हैं, थोड़ी अच्छी नहीं है, बाकी तो ठीक है गाड़ी। ओवरऑल आपको गाड़ी कैसी लगी है ये?
ओवरऑल तो बहुत अच्छी गाड़ी है मतलब टाटा की है तो बहुत अच्छी है मतलब तो ओवरऑल तो मेरे को बहुत अच्छी लगी है गाड़ी।
हाँ, आपको ऐसा कभी मतलब ऐसा हुआ है कि ये गाड़ी के अंदर मतलब ये चीज़ होनी चाहिए थी?
हाँ वो मैंने जैसे बताया कि फॉग लैम्प वो होना चाहिए था इस मॉडल में वो।
अच्छा, नहीं मतलब आपने वो जो बता दिया उसके अलावा आपको ऐसा कुछ लगता है कि इस गाड़ी में दस लाख के अंदर कुछ होना चाहिए था एक्स्ट्रा कुछ?
वो जो आपने वो स्मार्ट वो जो की देखी आपने उसमें जब हम लोग डोर लॉक करते तो वो जो ओ आर वी एम है वो अपने आप लॉक नहीं होते हैं।
अच्छा, हाँ, अच्छा,
वो उसके लिए इधर एक बटन दिया गया है उसको नीचे करना पड़ता है।
ओके,
तो उस फिर उसके बाद ओ आर वी एम बंद होता है तो वो हमको मैनुअली बंद करना पड़ता है इस चीज़ से।
बराबर। हाँ, तो मतलब ये चीज़ तो बराबर है आपकी बात कि अगर इतनी बड़ी गाड़ी के अंदर ये चीज़ आपको देनी चाहिए थी कंपनी को।
हम्म।
बाकी ओवरऑल आपका फीडबैक कैसा अगर दस लाख का बजट है किसी के पास तो नेक्सॉन या टाटा में जाना चाहिए या कोई और कंपनी देखे लोग?
अगर आपको आपको एकदम सेफेस्ट गाड़ी चाहिए तो आपको ऑब्वियसली टाटा में ही जाना चाहिए।
आपको पर्सनली कैसा लगता है? हम्म हम्म।
बाकी सब कंपनी में इतना सेफ गाड़ी नहीं रहती है मतलब मतलब अच्छी स्ट्रॉन्ग मजबूत नहीं रहती है वो सब गाड़ियाँ।
बराबर।
तो अगर आपको फीचर्स भी चाहिए और सेफ्टी भी चाहिए तो आपको टाटा में जाना चाहिए।
हम्म हम्म। बराबर। तो मैं आप लोगों को इंटीरियर तो मैंने आगे का बता दिया, अब मैं रियर का इंटीरियर बता देता हूँ। तो कुछ इस तरीके का आप देख सकते हैं इंटीरियर है। और जो भाई बात कर रहे हैं, जो एयर की बात कर रहे हैं, वो यहाँ पे से आती है, ये सिर्फ ब्लोअर है, ये सिर्फ और सिर्फ ब्लोअर है, ये आपको ठंडी हवा नहीं देता है। और कुछ इस तरीके की आपको यहाँ पे जो है पीछे की सीटिंग मिल जाती है। पूरी डिक्की खोल, इसमें चाबी नहीं लगती है ना? तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। एक और मैं बात बता दूँ तो ये पीछे जो डिक्की है इसके अंदर कहीं पे भी चाबी नहीं लगती है, इस तरीके की आप लोग देख सकते हैं। और काफ़ी बड़ा इसके अंदर आपको बूट स्पेस देखने मिलता है। ये पार्सल ट्रे आया था या लगवाया है बाहर से?
पहले से आया।
तो बराबर ये पार्सल ट्रे भी आपको कंपनी ने ऑफर किया है। और वैसे करना ही चाहिए, इसके अंदर दो तीन चीज़ें मेरे को कम लगी क्योंकि ये टॉप मॉडल के नीचे वाला मॉडल है, आ, तो ये सब देना चाहिए था। जैसे डी फॉगर है वो देना चाहिए था, वाइपर भले नहीं देते पर डी फॉगर होना चाहिए था गाड़ी में। और जैसे आप फॉग लैम्प, पुलकित भाई ने बताया फॉग लैम्प होना चाहिए था ये गाड़ी में। तो बाकी तो इसके अंदर बाकी सारी चीज़ें तो अच्छी हैं। कुछ इस तरीके की आपको ये गाड़ी देखने मिलती है, वाइट कलर के अंदर बहुत ही अच्छी लग रही है गाड़ी। और बाकी जो रेगुलर टॉप मॉडल नेक्सॉन है उसके हिसाब से तो एकदम हाइट और जो बॉडी है वो एकदम ही परफेक्ट इसके अंदर आपको देखने मिलती है। तो सिर्फ आज के इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही था। Thank you for watching Indian Petrolhead.